Hello and welcome to examination 27। आज का हमारा टॉपिक है अनुपात तथा समानुपात का पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट में हमने अनुपात को समझा था, सेकंड पार्ट में हम समानुपात देखेंगे। तो चलिए देखते हैं समानुपात होता क्या है। समानुपात में दोस्तों बाह्य संख्याओं का गुणा मध्य की संख्याओं के गुणा के बराबर होता है। ये देखिए दोस्तों, बारह गुणा पाँच कितना हो गया साठ, और दस गुणा छः कितना हो गया साठ। बाह्य संख्याओं का गुणा बराबर मध्य की संख्याओं का गुणा, समानुपात कहते हैं दोस्तों इसे। चलिए क्वेश्चंस को करते हैं। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन, छः अनुपात क्वेश्चन मार्क समानुपात पाँच अनुपात पैंतीस में लुप्त पद की पद क्या है। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा ये पता करना है हमें। चलिए हल करते हैं। तो दोस्तों हमको यहाँ दिया छः अनुपात क्वेश्चन मार्क, तो लिख देंगे छः अनुपात क्वेश्चन मार्क को हम ए मान लेते हैं दोस्तों, समानुपात पाँच अनुपात पैंतीस। ये देखिए दोस्तों, बाह्य संख्याओं का गुणा बराबर मध्य की संख्याओं का गुणा, तो छः गुणित पैंतीस कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाता है दो सौ दस बराबर पाँच ए। पाँच से दो सौ दस को काट देते हैं, पाँचों के बीस, पाँच दूनी दस, बयालीस बार कट जाता है। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा दोस्तों, बयालीस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, पाँच नौ और बारह का चतुर्थ अनुपाती क्या है, ये ज्ञात करना है। चतुर्थ अनुपात ज्ञात करना है, पाँच नौ और बारह का चौथा अनुपात क्या होगा। हमें तीन अनुपात दिए हैं, पाँच दिया है, नौ दिया है और बारह दिया है, और चौथे अनुपात को एक्स मान लेते हैं हम। तो कैसे हल करेंगे, पाँच अनुपात नौ समानुपात बारह अनुपात एक्स, बाह्य संख्याओं का गुणा बराबर मध्य की संख्याओं का गुणा, क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा पाँच एक्स और बारह ही नंबर होता है एक सौ आठ। इसको पाँच से काट देते हैं दोस्तों, पाँच दूनी दस, फिर बचा पाँच एकम पाँच दशमलव छः, इक्कीस दशमलव छः बार कट जाता है ये। तो एक्स बराबर क्या आ गया, इक्कीस दशमलव छः। चतुर्थ अनुपात क्या होगा दोस्तों, इक्कीस दशमलव छः होगा चतुर्थ अनुपात। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। ये रहा क्वेश्चन, अठारह और चौबीस का तृतीय अनुपात क्या है? तो हल करते हैं इसे। हमें क्या दिया है, अठारह और चौबीस दिया है और तीसरे अनुपात को हम एक्स मान लेते हैं, तो इसे लिख ले, इस प्रकार लिखेंगे, अठारह अनुपात चौबीस समानुपात चौबीस अनुपात एक्स, अठारह अनुपात चौबीस और चौबीस अनुपात एक्स। अब क्या करेंगे दोस्तों, बाह्य संख्याओं का गुणा बराबर अंतः संख्याओं का गुणा, तो ये हो जाएगा अठारह एक्स बराबर चौबीस गुणित चौबीस। देखिए छः से अठारह तीन बार और छः चौके चौबीस, और ये तीन से चौबीस आठ बार कट गया, क्या बच गया दोस्तों, एक्स बराबर आठ चौके बत्तीस। तृतीय अनुपात क्या होगा, बत्तीस होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, सात अनुपात तेरह के प्रत्येक पद में छोटे से छोटी कौन सी संख्या जोड़ें कि नई संख्या दो अनुपात तीन के अनुपात में हो। तो चलिए हल करते हैं। क्या बोल रहा है दोस्तों हमें, सात अनुपात तेरह, अनुपात का मतलब होता है बटे, तो ये हो गया सात बटे तेरह के प्रत्येक पद में तो कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़े, तो एक्स जोड़ लेते हैं कि नई संख्या दो अनुपात तीन होती है, दो अनुपात तीन बोले तो दो बटे तीन हो जाती है। दोस्तों यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, सा तीन का गुणा सात धन एक्स के साथ कर देते हैं, ये हो जाता है दोस्तों सात एक्स धन तीन एक्स बराबर दो का गुणा कर देते हैं, तेरह दूनी छब्बीस धन दो एक्स। यहाँ दोस्तों एक्स नहीं आएगा, यहाँ पे इक्कीस आ जाएगा, सात थ्री इक्कीस और तीन एक्स। अब दोस्तों चार पद अलग और अचर पद अलग कर लेते हैं। तीन एक्स, दो एक्स इधर आएगा का ऋण दो एक्स हो जाएगा बराबर छब्बीस और इक्कीस इधर आ जाएगा तो ऋण इक्कीस हो जाएगा। यहाँ तीन एक्स में से दो एक्स चल जाएगा, कितना बचेगा, एक्स बचेगा, और छब्बीस में से इक्कीस गए पाँच बचेगा। तो वो छोटी से छोटी संख्या क्या होगी दोस्तों, पाँच होगी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। इक्कीस, अड़तीस, पचपन और एक सौ छः प्रत्येक में से क्या घटाया जाए कि नई संख्याएं समानुपाती हो। तो चलिए हल करते हैं। वो समानुपाती बोल रहा है तो संख्याएं अनुपात में होगी। इक्कीस बटे अड़तीस हो जाएगा और ये हो जाएगा दोस्तों पचपन बटे एक सौ छः। दोस्तों वो बोल रहा है इक्कीस, अड़तीस, पचपन और एक सौ छः प्रत्येक में से क्या घटाया जाए, तो हम एक्स घटा लेते हैं। प्रत्येक में से बोल रहा है तो सभी में एक्स घटा लेते हैं। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। तो ये देखो दोस्तों इक्कीस ऋण एक्स का गुणा एक सौ छः ऋण एक्स के साथ कर देते हैं और अड़तीस ऋण एक्स का गुणा पचपन ऋण एक्स के साथ कर देते हैं। ये देखिए इक्कीस ऋण एक्स का गुणा एक सौ छः ऋण एक्स के साथ और पचपन ऋण एक्स का गुणा अड़तीस ऋण एक्स के साथ। इक्कीस गुणित एक सौ छः हो जाता है दो हज़ार दो सौ छब्बीस। फिर इक्कीस एक्स ऋण एक्स का गुणा एक सौ छः के साथ कर देते हैं तो एक सौ छः एक्स हो जाता है। फिर एक्स का गुणा एक्स के साथ कर देते हैं, एक्स स्क्वायर हो गया। अब इसी प्रकार इधर पचपन का गुणा अड़तीस के साथ कर देते हैं, ये दो हज़ार नब्बे हो गया। फिर पचपन का गुणा एक्स के साथ कर देते हैं तो पचपन एक्स हो जाता है। फिर माइनस एक्स का गुणा अड़तीस के साथ कर देते हैं तो अड़तीस एक्स हो जाता है। फिर माइनस एक्स का गुणा एक्स स्क्वायर के साथ कर देते हैं तो ये ये हो जाता है एक्स स्क्वायर। एक्स के साथ कर देते हैं एक्स स्क्वायर हो जाता है। ये देखिए दोस्तों एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया।
ये देखिए दोस्तों दो हज़ार दो सौ छब्बीस वैसे ही रहेगा। ऋण इक्कीस एक्स और ऋण एक सौ छः एक्स दोनों को जोड़ देते हैं। समान चिन्ह होने पर संख्याएं जुड़ती हैं और एक सौ सत्ताईस एक्स हो जाएगा ऋण एक सौ सत्ताईस और माइनस का चिन्ह आएगा क्योंकि बड़ी संख्या का चिन्ह माइनस है। फिर इसी प्रकार इधर भी दो हज़ार नब्बे वैसा ही रहेगा। ऋण पचपन एक्स और ऋण अड़तीस एक्स जोड़ देंगे तो तिरानवे एक्स हो जाता है, ऋण तिरानवे एक्स हो जाएगा ये दोस्तों। अब चर संख्या एक साइड और अचर संख्या एक साइड कर देते हैं। दो हज़ार नब्बे का पक्षांतर करके इस साइड लाएंगे तो ये हो जाएगा दो हज़ार दो सौ छब्बीस ऋण दो हज़ार नब्बे। उसी प्रकार ऋण एक सौ सत्ताईस एक्स का पक्षांतर करके इस साइड लाएंगे तो धन एक सौ सत्ताईस एक्स हो जाएगा। दो हज़ार दो सौ छब्बीस में से दो हज़ार नब्बे घटाएंगे तो एक सौ छत्तीस बचता है। उसी प्रकार ऋण तिरानवे एक्स और धन एक सौ सत्ताईस एक्स है, प्लस माइनस का माइनस होता है दोस्तों, इसलिए घटेगा। एक सौ सत्ताईस एक्स में से तिरानवे एक्स चले गए, कितना बचा? चौंतीस एक्स बचा। ये चौंतीस से एक सौ छत्तीस कितने बार कट गया दोस्तों? चार बार कट गया। एक्स का मान कितना आ गया? चार। एक्स बराबर चार। तो प्रत्येक संख्या में से क्या घटाया जाएगा दोस्तों? तो नई संख्या समानुपाती होगी, चार घटाया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। दो संख्याएं सात अनुपात ग्यारह के अनुपात में हैं, इनमें से प्रत्येक में सात जोड़ने पर इनका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है। इनमें से छोटी संख्या कौन सी है? तो चलिए हल करते हैं इसे। दो संख्याएं क्या हैं बोल रहा है? सात अनुपात ग्यारह। और वो क्या बोल रहा है दोस्तों? प्रत्येक में सात जोड़ने पर इनका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, तो सात जोड़ देते हैं। दो संख्याएं सात अनुपात ग्यारह बोला है दोस्तों, तो हम सात ए और ग्यारह ए मान लेते हैं। दोस्तों तिर्यक मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। ये हो जाएगा दोस्तों सात त्रि इक्कीस ए धन सात त्रि इक्कीस बराबर ग्यारह दूनी बाईस ए और सात दूनी चौदह। अब दोस्तों चर और अचर को अलग अलग कर लेते हैं। इक्कीस और चौदह का पक्षांतर इधर होगा तो ऋण ऋण चौदह हो जाएगा बराबर बाईस ए और इक्कीस का पक्षांतर होकर इधर आएगा तो ऋण इक्कीस ए।
इक्कीस में से चौदह का कितने बचे दोस्तों? सात। और बाईस में से इक्कीस गए तो ए बचेगा। बाईस ए में से इक्कीस ए गए तो ए बचेगा, तो ए बराबर कितना आ गया? सात आ गया दोस्तों। तो दोस्तों हमसे पूछा है कि छोटी संख्या कौन सी है, तो सात अनुपात ग्यारह में छोटा कौन है? सात। सात गुणा ए का मान कितना आया है? सात आया, तो सात से गुणा कर देते हैं तो ये आ जाता है उनचास। तो छोटी संख्या क्या होगी? उनचास होगी, ऑप्शन नंबर बी। और बड़ी संख्या पूछे तो बड़ा ग्यारह है, ग्यारह गुणित सात, तो ये हो जाता है सतहत्तर। ये क्या हो जाएगी? और ये छोटी संख्या हो जाएगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक धनराशि को दो भागों में इस प्रकार बांटा जाता है कि पहली बीस गुना तथा दूसरी बारह गुना है, तब दोनों को मिलाते हैं तो संपूर्ण राशि का अठारह गुना प्राप्त होता है। तो दोनों भागों का अनुपात ज्ञात करो। क्या ज्ञात करो? दोनों भागों का अनुपात। पहले का, पहले को बीस गुना मिलता है, दूसरे को बारह गुना, और दोनों को मिलाते हैं तो संपूर्ण राशि का अठारह गुना प्राप्त होता है। तो दोनों भागों का अनुपात ज्ञात करना है हमें। तो चलिए हल करते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहे हो? तो पहला भाग कितने गुना? बीस गुना, और दूसरा भाग कितना? बारह गुना, और दोनों को मिलाए तो कितना गुना हो जाता है? अठारह गुना प्राप्त होता है। संपूर्ण राशि का अठारह गुना प्राप्त होता है दोनों को मिलाने पर। तो ये देखिए दोस्तों, तो बीस में से अठारह के कितने बचे दोस्तों? दो बचता है, और अठारह और बारह को घटा देते हैं, कितना बचेगा? छः बचेगा। अठारह में से बारह गए, दो से एक बार कट जाता है और ये तीन बार कट गया, तो क्या हुआ मिला अपने को? तीन अनुपात एक। पहला भाग कितना है दोस्तों? बीस है, बीस गुणित तीन, पहले भाग के साथ पहले अनुपात का गुणा कर देते हैं, और दूसरे भाग कितना है? बारह गुणित एक, दूसरे भाग के साथ दूसरे अनुपात का गुणा कर देते हैं। ये हो जाएगा दोस्तों बीस तिया साठ और बारह एकम बारह, साठ अनुपात बारह। तो दोनों भागों का अनुपात क्या होगा दोस्तों? साठ अनुपात बारह होगा। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन।
क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। 750 को ए, बी तथा सी में इस प्रकार बांटा गया कि ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात दो तथा बी अनुपात सी बराबर सात अनुपात तेरह। इनमें से ए का भाग कितना है, ए को कितना भाग मिला ये ज्ञात करना है दोस्तों हमें। तो चलिए हल करते हैं। ए अनुपात बी कितना दिया है दोस्तों, पाँच अनुपात दो, और बी अनुपात सी कितना दिया है, सात अनुपात तेरह। तो इसको इस तरह लिख लेते हैं दोस्तों, ए अपॉन बी बराबर पाँच बटे दो हो जाता है ये, equal to B upon C कोई सात बटे तेरह। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले ए आता है, तो ए का गुणा यानी कि पाँच का गुणा सात से कर देते हैं तो कितना आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। फिर दोस्तों बी बीच में होता है, तो देखिए मिडिल वालों का गुणा कर देते हैं, तो ये हो जाता है सात दूनी चौदह। और सी सबसे नीचे बाद में सी होता है, तो तेरह का गुणा दो से करते हैं तो सी का मान क्या आ जाएगा, छब्बीस आ जाएगा। समझ आया दोस्तों। सबसे पहले ये आता है, इसलिए देखो पाँच गुणी सात कर दिए तो ये हो गया पैंतीस हो गया। फिर बाद में बी बीच में होता है, इसलिए सात का गुणा दो से कर दिए मिडिल वालों का, तो सात दूनी चौदह हो गया। और सी लास्ट में होता है तो सी तेरह का गुणा दो से कर दिए, तेरह दूनी छब्बीस। तो कुल धन कितना है दोस्तों, सात सौ पचास। तो हमें ज्ञात करना है ए का भाग कितना है, तो ए का मान कितना है दोस्तों, पैंतीस आया है। अब टोटल भाग सौ है, सौ में से पैंतीस घटा दीजिए, कितने बचे, पचहत्तर, पैंतीस बटे पचहत्तर हो जाएगा। ये देखिए पच्चीस से तीन बार, ये तीस बार कट जाता है, और ये तीन से दस बार कट गया। क्या बचा दोस्तों, दस गुणित पैंतीस, कितना हो जाएगा, दस गुणित पैंतीस, ये तीन सौ पचास हो जाएगा। तो ए का भाग क्या आ जाएगा, तीन सौ पचास। ए का भाग कितना होगा, तीन सौ पचास, ये डी नंबर का।
आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम अनुपात और समानुपात का थर्ड पार्ट पढ़ेंगे। दोस्तों मैं जीरो से हंड्रेड की ओर जाता हूँ, यानी कि सरल से कठिन की ओर, ताकि सभी को आसानी से समझ आ जाए। पहले पार्ट में थोड़ा सरल, सेकंड में कठिन, और अब जो थर्ड पार्ट आएगा उसमें थोड़ा कठिन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को।